नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों, तो दोस्तों इस समय कोई एक ऐसा इंसान है जो आपकी मौत का नारियल फोड़ रहा है, यानी कि आपको बर्बाद करने की योजना बना रहा है। हो जाइए सावधान, क्योंकि बात बड़ी गंभीर है और मौका बड़ा संगीन है। कई परिवर्तन, कई बदलाव इन छह दोनों में होंगे। आपको बहुत ध्यान रखना होगा, हर कदम सोचकर बढ़ाना होगा, क्योंकि अब आपकी खुशियाँ किसी और के लिए जहर बनने वाली है। वीडियो में बहुत महत्वपूर्ण बातें करेंगे, आपको सावधानियाँ बताएँगे, अंत में दो उपाय भी देंगे। अगर आपने वीडियो को अंत तक देख लिया तो आपका कल्याण होना तय है, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको जो भी जानकारी दी है, जो भी बातें बताई है, वह आपके ग्रहों पर आधारित है। जीवन में दोस्तों कई बार आपको खुशी के हजारों लाखों मौके मिले हैं, कई मौका पर आप खुशी से झूम उठे, नाचे गाए हैं, लेकिन आपने कभी भी इस बात पर गौर नहीं किया होगा कि आपकी खुशी में जो लोग खुश हो रहे हैं, जो लोग आपके साथ नाच रहे हैं, झूम रहे हैं, उनके मन में क्या चल रहा है। क्या वह मन से आपके साथ हैं? क्या वह दिल से आपका भला चाहते हैं? या दोस्तों उनके चेहरे पर कुछ और ही और मन में कुछ और है। यानी कि आपने वह पहले तो सुनी ही होगी कि हाथी के दांत खाने के कुछ और दिखाने के कुछ और होते हैं। बताऊँगा आज आपको, मैं पूरा पूरा सच बताऊँगा, लेकिन सबसे पहले सच्चे राम भक्ति जी सन वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जिसने जय श्री राम लिख दिया उसके तो आधे काम यूँ ही बन जाएँगे। देखिए, जो समय है खुद में बदलाव लाने का है, यह समय खुद को बदलने का है। लोगों को बदलकर कुछ नहीं होने वाला। आप खुद को बादल लिए। आपके अंदर जो शर्म है उसे शर्म को अलविदा कीजिए। आपके अंदर जो डर है उसे डर को समाप्त करिए। आपको खुद के अंदर आत्मविश्वास भरना होगा। लोग आपका बड़ा बनाने वाले हैं, बड़ा चने वाले हैं, षड्यंत्र रचना वाले हैं, लेकिन आपको उनके चल का शिकार नहीं होना है। आपको पूरी तरह से अपने कर्म पद पर दे रहना है और चारों ओर पहने निगाहें भी बनाए रखती हैं, संपर्क सूत्र भी बनाए रखना है कि कौन क्या कर रहा है और किसकी क्या योजना है, गतिविधियाँ बाहर क्या चल रही हैं, उसकी जानकारी भी आपको होनी चाहिए। आपका जो व्यवहार है उससे लोग बहुत प्रभावित होंगे, लेकिन आपकी तरक्की देखकर कुछ लोग आपसे बहुत ज्यादा चलेंगे तो वह आपकी बर्बादी के लिए षड्यंत्र भी रख सकते हैं। तो करना दोस्तों क्या है दोस्तों, आपको सुबह सुबह जब आपको उठाना है तो सर्वप्रथम अपनी हथेलियाँ को आपस में मिलन है और इस मंत्र का जप करना है।
करागिया वेस्ट लक्ष्मी है, कर मध्य सरस्वती गोविंदा प्रभात्य कर दर्शन। इस मंत्र के उच्चारण को दोनों हथेलियां को आपस में जोड़ करके आपको करना है, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और दुश्मन रास्ते से है जाएंगे, बेरोजगार लोगों को रोजगार की नहीं संभावनाएं बन रही हैं, मौका बहुत अच्छा है। आप कोशिश करेगा कि समय का पूरा इस्तेमाल देते कहा कि चाहे धूप हो, चाहे छाव हो, काली रात हो, बरसात हो, जिंदगी में कितने भी बुरे हालात हो, मैं हर वक्त चला राहत हूं, इसीलिए इसी कारण मैं जीत जाता हूं। हिंसा, अगर तू भी मेरे साथ चलेगा तो मैं तुझे कभी हर नहीं दूंगा। जो इंसान समय के साथ चला है वो जीवन में कभी नहीं हारता। यह बात आप ध्यान रखिएगा। आप जहां पर भी कम करते हैं, जो भी आपके सहकर्मी हैं, जितना भी बड़ा आपका ग्रुप है, उन सभी के बीच में आपके लोकप्रियता बढ़ाने वाली है, क्योंकि आप मेहनती हैं, कर्मठ है, आपके मौन को बहुत ईमानदारी से दिल लगाकर करते हैं। लेकिन वहां पर कुछ लोग तो होंगे जो खुश होंगे कि आपकी लोकप्रियता बढ़ रही है, लेकिन कुछ ऐसे भी होंगे जो सोचेंगे कि अब आपको रास्ते से हटाना होगा। कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो प्लानिंग करने गज जाएंगे कि इस व्यक्ति को नीचे आप कैसे लाया जाए, तो वह अफवाहें उड़ा देंगे आपके खिलाफ, किसी और को आपके खिलाफ भड़का देंगे, बस से आपकी चुगली कर देंगे या आपके डॉक्यूमेंट के साथ छेड़खानी कर देंगे। ऐसे लोगों से जो आपके कर्म क्षेत्र में आपसे जलते हैं, उनसे बहुत ज्यादा सावधान रहने की जरूर है। हम आपको बता रहे हैं, आपके प्रेम में थोड़ी बहुत दूरियां बन सकती हैं, ये दूरियां बनाएंगे। आपके प्रेमी के परिजन थोड़ा सा संभल कर रहिए, अपना जो पक्ष है मजबूत रखिए, अपने चरित्र को खराब मत होने दीजिए और उनको यह बता दीजिए कि आप कितने पवन और कितने ईमानदार हैं। साथ ही साथ दोस्तों, अपने पुराने सोच को भी जरा बाली कई बार हमारे रिश्ते ज्यादा इसलिए भी नहीं टिक पाते क्योंकि सामने वाला साथ ही नए विचारों वाला होता है और हम वही पुरानी सोच के साथ जी रहे होते हैं। तो की गई बाहर इसी कारण रिश्ते टूट जाते, तो अपनी सोच को अपडेट करने की जरूर है। आगे वीडियो में कुछ सावधानियां बताएंगे, अंत में बहुत जरूरी दो उपाय दिए जाएंगे। थोड़ा अपना समय निकालकर अगर आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तो लाभ होने से कोई रोक नहीं पाएगा। मेहनत का उचित परिणाम तो हासिल होगा ही होगा, लेकिन दोस्तों अपनी बात को चार जनों के बीच रखना का मौका भी आपको प्राप्त होगा। अब वहां पर अगर आप अर गए नहीं बोल पे, मुंह से शब्द नहीं निकाला तो बाजी हाथ से चली जाएगी। कहते हैं जिसने कारी शर्म उसके फूट कर्म, तो आपको यह डिसाइड करना है कि लोगों के बीच बात रखना का हुनर सीखना है, शर्माना नहीं है, शर्म को अलविदा कहना है, वरना दोस्तों कुछ और लोग हैं जो बाजी मार जाएंगे। उतावला पान आपके अंदर खूब सर रहेगा। अच्छी बात है आपके दोस्तों, इस समय में किसी पर भी आंख बंद कर कर विश्वास नहीं करना है। आप अपने जीवन में यही गलती बार बार दोहराते हैं।
आप जब भी किसी पर भरोसा करते हैं, जब भी किसी पर विश्वास करते हैं, तो बिल्कुल आंख बंद कर कर अंधा भरोसा, अंधा विश्वास कर लेते हैं, जिसके कारण लोग आपके साथ छल करते हैं, कपट करते हैं, लोग आपको धोखा दे जाते हैं। विश्वास तो करना है दोस्तों, लेकिन सोच समझकर करना है। आंख बंद करके लोगों की बातों पर अंधा भरोसा मत करिए, क्योंकि यह समय बहुत खराब है आज की वर्तमान दौर में। वर्तमान समय में कोई किसी का अच्छा नहीं चाहता, कोई किसी का भला नहीं चाहता। हर कोई एक दूसरे के खिलाफ खड़ा है, हर कोई किसी न किसी के साथ छल कपट कर रहा है। ऐसे में बहुत आवश्यक हो जाता है कि आप शांतिपूर्ण तरीके से, समझदारी के साथ सोच समझकर आगे बढ़े, क्योंकि यदि आप पर गलत करने निकल गया तो उसका हर्जाना आपको कितना बड़ा भुगतना पड़ेगा यह आप भी नहीं जानते। उत्साहित रहिए आप, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अतीत में विश्वास मत लाइएगा अपने अंदर, क्योंकि इंसान चाहे कितना भी गोरा क्यों हो जाए, उसकी परछाई हमेशा काली रहती है। मैं श्रेष्ठ हूं, मैं कम कर सकता हूं, ये तो आत्मविश्वास है, लेकिन इस दुनिया में यही सर्वश्रेष्ठ हूं और इस कम को मैं ही कर सकता हूं, मेरा अलावा कोई नहीं कर सकता। यह अति आत्मविश्वास है और इस तरह विश्वास से आपको बचाना है। अत्यधिक आतुरता या कामुकता आपके प्रेम संबंधों को भी खराब कर सकती है, तो थोड़ा भावनाओं को उनकी भी समझिए और उनकी बात का भी मान राखी है। अकेले हैं तो नए मित्र बने वाले हैं, अनैतिक संबंधों में उलझन नहीं है। यही आपके लव लाइफ के लिए बेहतर रहेगा। हम आपको फिर बता रहे हैं, कोई है जो आपकी मौत का नारियल फोड़ रहा है। अब जो इंसान ऐसा कर रहा है उसे आधार पर आपकी बुद्धि भटक सकती है। आपका जो ध्यान है वह कहानी एन कहानी और जा सकता है। तो खुद को संभालिए, अपने रिश्तों को संभालिए, अपने भविष्य को संभालिए। आप में से कुछ लोगों को व्यवसाय साथी या किसी करीबी सहयोगियों से समस्या हो शक्ति है। कई बार हमें किसी का व्यवहार नहीं जमता। अब गुस्से में कभी कभी शब्द निकाल जाते हैं जो तीर से भी ज्यादा भेदन क्षमता करते हैं, तो ऐसे में आपको उसे व्यक्ति को मानना है पुनः और नाराजगी और समस्याएं इन अलविदा कहना है, क्योंकि जिंदगी में कर दिन की जिंदगी है, इसमें भी हम लड़ झगड़ के दिन निकलेंगे तो फिर जिंदगी का मजा कब ले पाएंगे। नए कार्यस्थल से जुड़ने का मौका मिल सकता है, नए उपक्रमों को इस्तेमाल करने का मौका मिल सकता है। साथ ही साथ प्रेमपूर्ण संपर्क यदि कोई हो तो बहुत ही बढ़िया आपके लिए रिजल्ट आएगा। हर कम को प्रेम पूर्वक करिए, विनम्रतापूर्वक सभी से बात करिए, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट नतीजा मिलेंगे। ऑफिस में जो आपके सीनरी है वह आपके कम से बड़े खुश रहेंगे।
इसी के साथ साथ दोस्तों, कल मिलकर के आने वाला जो छह दोनों का समय है, ये समय वाकई में आपको बहुत कुछ सीखने वाला है। एक बात दोस्तों, आपको ध्यान रखनी होगी कि जीवन में अच्छे समय के साथ साथ बुरा समय भी आता है। समय हर बार ऐसा नहीं रहता, आज आपका समय अच्छा है तो हो सकता है कल खराब समय भी आएगा, कठिन समय भी आएगा, तो आपको उसे समय को भी पर करना होगा, आपको समय को भी झेलना होगा। यदि अब हमेशा यह सोचेंगे कि आपके साथ केवल और केवल अच्छाई अच्छा हो, तो शायद ऐसा हो पाना मुमकिन नहीं है, क्योंकि हर बार दोस्तों समय एकता नहीं रहता, समय बदलता रहता है, तकदीर बदलती रहती है। तो आपको समय के साथ कदम से कदम मिलाकर जीवन में आगे बढ़ाना सीखना होगा और आगे बढ़ते रहना होगा। यदि आप रुक गए, डर गए, तो आप काफी पीछे रह सकते हो। कई लोग तो दोस्तों अपने खराब समय को लेकर भगवान को भी कोसते हैं कि भगवान ने मेरे साथ गलत किया, ऐसा क्या वैसा किया। लेकिन सच है दोस्तों कि मनुष्य केवल और केवल अपने कर्मों का फल होता है। आपके जैसे कम होंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। यदि अपने पूर्व में अच्छे कर्म किए होंगे तो आपको अच्छा फल मिलेगा, बुरे कर्म किए होंगे तो बुरा फल मिलेगा। लेकिन फिर भी आपसे बात करना चाहूंगा, यह समय आप सभी के लिए काफी अच्छा है। आपकी किस्मत में कर चंद लगाने वाला है, आपके छोड़ों को अंतिम रूप देने वाला है। साथ ही साथ आपके आसपास ग्रहों की स्थिति काफी अच्छी बन रही है, जिससे आपके जीवन में है संतुष्टि आपके जीवन में होगी और बेहतरीन स्वास्थ्य लाभ आप अर्जित करेंगे। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखें, मां में कोई एक ऐसा तरीका आएगा कि इस कम को मैं इस तरह से करता हूं तो वहां पर वह कम बिगड़ सकता है। जी, तरीके से वो कम किया जाता है। आप इस तरीके से करें, अगर आपके किसी मित्र के साथ अनबन हुई थी तो आप आगे कर उनसे दोस्ती का हाथ पुनः बधाई, क्योंकि आप उससे छोटे बड़े नहीं हो जाएंगे, लेकिन आपकी दोस्ती समझ जाएगी। स्वास्थ्य में बहुत मंगलमय समय, थोड़ा सा बाहर का खाना आपको परेशान करेगा। बाकी स्थितियां काफी सही हैं। भावनात्मक रिश्तों को सुधारने के लिए आपको कोई कंप्रोमाइज करने पड़ेंगे, तो वह चिंता नहीं करनी है। अब हम आपको दो उपाय बताना चाहते, गाड़ी और चमत्कारी साबित होने वाले हैं। किस्मत तो चमकेगी ही चमकेगी, साथ ही में जिंदगी एक नया मोड़ लगी और आपके जीवन में बेहतरीन पलों को ऐड करेगी। सबसे पहले उपाय दोस्तों हम आपको बताएंगे शुक्रवार के लिए। शुक्रवार के दिन आपको एक दक्षिणावर्ती शंकर की जरूर पड़ने वाली है। इस उपाय को करने के लिए एक दक्षिणावर्ती शंकर लीजिए, उसके अंदर जल भरिए, उससे भगवान विष्णु का अभिषेक करिए। तो नाच चमत्कारी उपाय है, सरल उपाय है, करने से भगवान विष्णु की कृपा तो मिलेगी। साथ ही में यह उपाय माता लक्ष्मी को बड़ा प्रिय है, तो माता लक्ष्मी की कृपा बन जाएगी, तो धन संपदा का तो यूं ही विस्तार हो जाएगा सके। तो पीपल के पेड़ में जल तो चढ़ाना ही पड़ेगा, यही ब्रह्मपुराण में लिखा शनिवार के दिन।
पीपल के पेड़ में जल चढ़ता है, पीपल के पेड़ का स्पर्श करता है, उसके पापों का क्षय होता है, शनिदेव का आशीर्वाद मिलता है, तैतीस कोटि देवी देवताओं की कृपा बरसाती है, कम धंधा बराबर चला है, जिंदगी के दुख खत्म हो जाते हैं और परिवार खुशहाल रहने लगता है। अंतिम उपाय हम आपको बताएंगे दोस्तों, सोमवार के लिए सोमवार के दिन आपको क्या करना है। अगर कर्ज की बहुत ज्यादा समस्या है, अगर आपके ऊपर चढ़ा हुआ है, तो मसूर की दाल सर्वप्रथम शिवलिंग पर अर्पित करनी है और जो मंत्र बता रहे हैं उसका 108 बार जप करना है, मंत्र रहेगा दोस्तों ए यू एम नमः शिवाय। इससे आपका कोई भी काम बिगड़ेगा। बहुत ही शानदार यह उपाय ही एक बार जरूर करेगा, आपको मनचाहा परिणाम प्राप्त हुआ। अब दोस्तों, यदि आपके घर में कुछ आप पड़ोसियों का आना जाना है, कई बार रिश्तेदार आ जाते हैं, कई बार आप पड़ोसी आ जाते हैं, कुछ ऐसे लोग आ जाते हैं जो पूरे पूरे दिन आपके घर में बैठे रहते हैं, घर वालों से बातचीत करते रहते हैं, तो ध्यान रहे कि ऐसे लोगों को आपको अपने घर की बातें नहीं बतानी है। ऐसे लोगों के संग आप अपनी पर्सनल बातें, अपनी जो गुप्त बातें, वह मत करिए, क्योंकि यह लोग केवल और केवल आपके राज जानना चाहते हैं या लोग केवल आपकी गुप्त बातें जानना चाहते हैं। इन्हें आपकी खुशियों से कोई लेना देना नहीं। ये केवल आपकी खुशियों में आग लगाने का काम करते हैं, केवल आपकी खुशियों को बर्बाद करना चाहते हैं। तो ऐसे लोगों से बचाना, ऐसे लोगों से सावधान रहना आप सभी के लिए अत्यंत ही ज्यादा आवश्यक इस समय होने वाला है, क्योंकि यह समय उन्हें मौका मिल सकता है आपको बर्बाद करने का, आपके खिलाफ षड्यंत्र बनाने का। तो ऐसे लोगों से आपको जरा सावधान रहना होगा, ऐसे लोगों से बचकर रहना होगा, अन्यथा यह लोग आपको बर्बाद कर सकते हैं। इन लोगों से बचने का सबसे अच्छा, सबसे सरल तरीका यही है कि आप जितना हो सके अपनी बातों को जरा गुप्त रखिए, जितना हो सके अपनी बातों को छुपा कर रखिए, लोगों के सामने अपने राज मत आने दीजिए, क्योंकि दोस्तों, जब घर की बातें लोगों के सामने आती है, जब घर की बातें दूसरों को पता लगने लग जाती है, तो लोग आपके खिलाफ षड्यंत्र बनाना शुरू कर देते हैं। इसलिए अपनी बातों को गुप्त रखना, छुपा कर रखना बहुत ज्यादा आवश्यक, बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है। कई बार हमारे घर में जो लड़ाइयां होती हैं, जो झगड़ा होते हैं, हम वह दूसरों के साथ शेयर करने लगते हैं, हमें दूसरों के साथ बात करने लगते हैं। क्या आज हमारे यहां हुआ, आज हमारे ऐसा हुआ। ये चीज आपके लिए बहुत दुखदाई साबित हो सकती है, ये चीज आपको बहुत दुख दे सकती है, बहुत संकट दे सकती है। तो ऐसे लोगों से आपको बचना होगा। साथ साथ पारिवारिक मुद्दों को जितना छुपा कर रखेंगे और घर के घर में मुद्दों का जितना सुलझाने की कोशिश करेंगे, उतना अच्छा रहेगा। दूसरे लोगों तक में बातें पहुंचने लगेगी तो लोग आपका मजाक बनाएंगे, आपका पारिवारिक मुद्दों में दखलंदाजी करने की कोशिश करेंगे और इससे चीज सुधारने के बजाय बिगड़ना प्रारंभ हो जाती है।
बड़े तो इस बात का ध्यान रखी रखिए, लेकिन घर के बच्चों को भी यह बात आप अवश्य बताएं कि घर की जो बातें हैं उन्हें गुप्त रखना सीखे। घर की बातों को बाहर न पहुंचा है, क्योंकि यदि घर की बातें बाहर जाएगी तो विवाद कम होने के बजाय हमेशा विवाद बढ़ने लगता है। साथ ही दोस्तों, खुद को परिस्थितियों के हिसाब से आपको इस समय में डालना पड़ेगा। जैसी परिस्थितियों की डिमांड चल रही है उसे हिसाब से आपको आगे बढ़ना होगा। चीज आपके विपक्ष में जाएगी, चीज आपसे विपरीत भी जाएगी, लेकिन आपको चीजों को कंट्रोल करना सीखना पड़ेगा। हर परिस्थिति के हिसाब से आगे बढ़ाना आपको आना ही चाहिए। वैसे तो दोस्तों, आपके लिए सब कुछ सही है, लेकिन कन और अव ये तीन नाम वाले जो अक्षर है, यानी जिस भी व्यक्ति का नाम इन तीन अक्षरों से शुरू होता है, इसे आपको थोड़ा अगले सात दिनों में सावधान रहना होगा, क्योंकि ये लोग दोस्तों आपके खिलाफ बड़ी छल चल सकते हैं। पैसों को लेकर जितनी भी लेन देन करनी हो अपने दम पर करें, दूसरों के भरोसा ना करें, चाहे कोई महिला हो या कोई पुरुष ही क्यों ना हो। पैसों के मामलों में आपको किसी पर भी आंख बंद कर कर विश्वास नहीं करना है। हैं। ऐसे में मैं बस आपसे यही कहूंगा कि आप इस समय थोड़ा सतर्क रहिए, थोड़ा सावधान रहिए। आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको तीन बहुत ही बड़ी सावधानी में बताने वाला हूं, जो कि आज तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी। और दोस्तों, मैं आपको गारंटी देता हूं कि यदि आपने मेरी इन बातों को मान लिया, अपने जीवन में अपना लिया, तो आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, आपको सारी मुसीबत से मुक्ति मिल जाएगी। तुम बस बेटा आज की इस वीडियो में अंत तक मेरे साथ बने रहना, जुड़े रहना, क्योंकि यह वीडियो किसी वरदान से कम नहीं है। देखिए, आपको अच्छे अच्छे बातें बताने वाले तो हजारों लाखों मिल जाएंगे, लेकिन ऐसा कोई नहीं मिलेगा जो आपको आपके जीवन की मुश्किल बातों के बारे में बताएं, जो आपको बताएं कि आपके जीवन में कौन दुश्मन है, आपके काम क्यों बिगड़ रहे हैं, आपके जीवन में मुसीबतें कहां से आ रही हैं। इस प्रकार की बातें आपको कोई नहीं बताया, केवल और केवल हम बताएंगे। इसीलिए यदि आप अंत तक हमारे साथ जुड़े रहेंगे, बने रहेंगे, तो आपको सारी सावधानियां और सारी महत्वपूर्ण बातें भी जानने को मिलेगी। दोस्तों, अगले 24 घंटे का समय आपके लिए इतना शानदार है कि लंगड़ा भी यह सच सुनकर नाचने लगेगा। दोस्तों, आज शाम सात हिल बजे के बाद जो घटना आपके जीवन में घटने वाली है उसे आप जिंदगी भर याद रखोगे। बस दोस्तों, आपको जो मौका मिलने वाला है उसे आप हाथ से जाने मत देना, वरना जिंदगी भर पछताते रह जाओगे। दोस्तों, भाग्य का साथ तो आपको मिल रहा है, परंतु आपको भी कुछ गलती नहीं करना है। जी हां दोस्तों, आप बार बार कुछ ऐसी गलतियां कर देते हैं जिसके कारण आपके घर की बरकत चली जाती है। इसीलिए जो बातें आज हम आपको बताने वाले हैं उसे बहुत ध्यान से सुनना, क्योंकि दोस्तों अब आपके ग्रह गोचर में कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जो आपकी गलतियों पर बहुत ज्यादा भारी पड़ सकते हैं। दोस्तों, आपके आसपास कुछ ऐसे लोग हैं जो आपके सामने तो अच्छे बनने का नाटक करते हैं, ऊपर ऊपर से तो आपकी तारीफ करते हैं, लेकिन उनके मन में आपके खिलाफ बहुत ज्यादा कपट, बहुत ज्यादा दुश्मनी भरी पड़ी है। और ये वही लोग दोस्तों जिनके कारण आपके जीवन में बार बार मुसीबतें आ रही हैं, जिनके कारण आपके जीवन में बार बार तकलीफें आ रही हैं। दोस्तों, आपने अपने जीवन में कभी किसी को धोखा नहीं दिया। जब भी किसी को मदद की आवश्यकता पड़ी तो अपने आगे रह करके सामने वाले व्यक्ति की मदद करी है। लेकिन कहते हैं ना कि आजकल का यह जमाना, यह दुनिया बहुत ज्यादा मतलबी है। यहाँ केवल लोग अपने मतलब के लिए, अपने फायदे के लिए कार्य करते हैं और अपने काम के लिए सोचते हैं। ऐसे में दोस्तों, आपने तो लोगों की मदद बहुत करी, लेकिन जब आपको मदद की आवश्यकता पड़ी तो आपके दुख, आपकी तकलीफों को समझने वाला कोई नहीं था। और बेटा, हम काफी अच्छी तरीके से जानते हैं कि इस समय भी तुम बहुत ज्यादा मुश्किलों से लड़ रहे हो, तो मैं पैसों की भी बहुत ज्यादा आवश्यकता है, लेकिन कोई तुम्हारी मदद करने के लिए आगे नहीं आता। लेकिन आपको मैं चिंता करने की या घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। शनिदेव की लाठी अब तुम्हारे दुश्मनों पर चलने वाली है। जी हां दोस्तों, जिन लोगों ने तुम्हारे साथ छल कपट किया, जिन लोगों ने तुम्हें धोखा दिया, उन लोगों का अब समय आ चुका है। देखिए दोस्तों, अच्छे कर्म का नतीजा तो मिलकर रहता है, आज मिले या चाहे दस साल बाद मिले, अच्छे कर्म अच्छे ही होते हैं। तो आपको बस यह ध्यान रखना है कि आप अपने जीवन में कभी कुछ ऐसी गलती ना करें जिसके कारण आपको बाद में पछतावा हो जाने अनजाने में। दोस्तों, हमसे कई बार कुछ गलतियां हो जाती हैं जिनका हमें बाद में एहसास होता है। यदि आपके साथ भी कुछ ऐसा हो तो तुरंत अपनी गलतियों के लिए क्षमा मांग लें, क्योंकि दोस्तों अब जो समय आपके जीवन में आने वाला है इसमें बुरे लोगों की कोई जगह नहीं बचेगी। आखिर ऐसा कौन सा बदलाव आपके जीवन में होगा, यह सारी की सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं। इसीलिए दोस्तों, आप सभी से मैं हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा, अनुरोध करूंगा कि आप अंत तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा, ताकि आपको एक एक बात सही से समझ आ सके। सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले शनिदेव भगवान के सभी सच्चे भक्त इस वीडियो को लाइक कर दें, और यदि आप भी चाहते हैं कि आपके जीवन से सारे दुख, सारी तकलीफ पर और संकट दूर हो जाए, तो कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय शनिदेव तीन बार लिख देना। जी हां दोस्तों, मैं गारंटी देता हूं, यदि अपने सच्चे मन से इस कार्य को किया तो अगले 24 घंटे में आपको शनिदेव की शक्ति देखने को मिलेगी और आप देखेंगे कि आपके जीवन के सारे संकट और सारे दुखों से आपको छुटकारा प्राप्त हो।